आज से चार दिन पहले भोजपुरी गायक राकेश मिश्रा का एक नया गाना आया है, जिस गाने का नाम है काला चश्मा। चूंकि हमने राकेश मिश्रा के इस गाने को आज सुना तो हमको लगा कि राकेश मिश्रा के इस गाने पर बातचीत करना तो बनता है, और राकेश मिश्रा के नए गाने पर बातचीत करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि हम भोजपुरी से अश्लीलता हटाने की बात तो करते हैं, हम भोजपुरी में आने वाले नए नए अश्लील गानों की आलोचना तो करते हैं, लेकिन हम आलोचना के चक्कर में बीच बीच में ये भूल जाते हैं कि इसी भोजपुरी इंडस्ट्री के कुछ ऐसे कलाकार हैं जिनके ऊपर भोजपुरी बचाव मुहिम का ऐसा असर हुआ है कि अगर सब लोग एक साथ मिलकर पूरी ईमानदारी से किसी चीज का विरोध करेंगे तो उसका सकारात्मक प्रभाव जरूर दिखेगा। बाकी कई बार ऐसा होता है कि हम अश्लील गानों की आलोचना के चक्कर में भोजपुरी इंडस्ट्री में आने वाले नए नए और साफ सुथरे गानों को इग्नोर कर जाते हैं और ऐसे गानों पर हमारी नजर नहीं जाती है। कई बार मेरे साथ भी ऐसा होता है तो लोगों को लगता है कि हम सिर्फ अश्लील गानों की बात करते हैं। बाकी राकेश मिश्रा भोजपुरी के वो कलाकार हैं जिनको यूट्यूबर और मीडिया कर्मियों से हमेशा ये शिकायत रही है कि आप कभी हमारे अच्छे और साफ सुथरे गानों के बारे में बात नहीं करते हैं, आप हमारे अच्छे गानों को मीडिया में आकर प्रमोट नहीं करते हैं, जो कि जायज भी है। और आज की इस वीडियो में हम गायक राकेश मिश्रा के इसी शिकायत को दूर करते हुए उनके चार दिन पहले आए नए गाने के बारे में आज पांचवें दिन बातचीत करते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta Junction. सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों की जिनको लगता है कि हम सिर्फ अश्लील गानों की बातचीत करते हैं, या मेरा ये वीडियो देखने के बाद जिनको लगेगा कि हम राकेश मिश्रा के नए गाने का प्रमोशन दे रहे हैं या राकेश मिश्रा ने हमको इस गाने को प्रमोट करने का पैसा दिया है, तो ऐसे लोगों को हम साफ साफ बता देना चाहते हैं कि आप मेरी पुरानी वीडियो उठाकर देख लीजिएगा, हमने राकेश मिश्रा के अश्लील गानों का भी जमकर आलोचना किया है और उनके अच्छे गानों का सराहना भी किया है। बाकी आज हम राकेश मिश्रा के नए गाने के बारे में बातचीत करेंगे, जिस गाने का नाम है काला चश्मा, और ये गाना आज से चार दिन पहले टी सीरीज हमारे भोजपुरी कंपनी से आया है और चार दिन के अंदर इस गाने पर सत्रह लाख व्यूज आ चुका है। बाकी हम गाने के बारे में थोड़ी बातचीत कर लेते हैं। तो आपको बता दें कि भोजपुरी स्टार राकेश मिश्रा अपने नए गाने में Simran Tiwari के साथ डांस करते हुए नजर आ रहे हैं। ये गाना कैटरीना कैफ और सिद्धार्थ मल्होत्रा का काला चश्मा का भोजपुरी वर्जन है। बाकी इस पूरे गाने में राकेश मिश्रा ने आवाज दिया है और इस गाने में दोनों सितारे काले रंग के ड्रेस में नजर आ रहे हैं और ये गाना जब से आया है तब से सोशल मीडिया पर धमाल मचा रहा है। अब बात करते हैं गाने के मेकर्स की, तो आपको बता दें कि राकेश मिश्रा इस गाने को लिखा है राकेश मिश्रा ने। गाने में नजर आई है मॉडल Simran Tiwari. इस गाने को म्यूजिक दिया है रोशन सिंह ने। बाकी गाने के बोल को, गाने का धुन हो, गाने का वीडियो क्वालिटी हो या गाने में नजर आई मॉडल हो, सब शानदार है। राकेश मिश्रा के इस गाने को देखकर लग रहा है कि इस गाने के पीछे अच्छा खासा खर्चा किया गया है। इस गाने का धुन पारंपरिक है, इसलिए इस गाने को लेकर ये भी नहीं कहा जा सकता है कि राकेश मिश्रा ने इस गाने का धुन कहीं से चुराया है या कॉपी किया है। बाकी आपको बता दें कि इस गाने में राकेश मिश्रा और Simran Tiwari काले रंग के कपड़े में नजर आए हैं, जो गाने को और आकर्षित बना रहा है। राकेश मिश्रा का ये गाना पूरी तरह से भोजपुरी स्टाइल में है, इसलिए Simran Tiwari के साथ राकेश मिश्रा की केमिस्ट्री को दर्शक बेहद पसंद कर रहे हैं। बाकी काला चश्मा गाने के वीडियो में देखा जा सकता है कि राकेश मिश्रा ने बुलेट पर धांसू एंट्री ली है, उसके बाद ये गाना शुरू होता है और चार दिन से ये गाना सोशल मीडिया पर गर्दा उड़ा रहा है।
बाकी ये तो हो गई राकेश मिश्रा के गाने की बात। अब हम राकेश मिश्रा की बातचीत करते हैं, क्योंकि राकेश मिश्रा मीडिया कर्मियों से हमेशा नाराज रहते हैं और अक्सर अपने इंटरव्यू में ये बात कहते भी हैं कि मीडिया कर्मी सिर्फ भोजपुरी के अश्लील गानों पर बातचीत करते हैं, कभी हमारे अच्छे गानों के बारे में बातचीत नहीं करते हैं, हमारे अच्छे गानों को प्रमोट नहीं करते हैं। इसलिए हमको लगा कि राकेश मिश्रा के इस गाने पर बातचीत करना चाहिए और लोगों को बताना चाहिए कि राकेश मिश्रा का एक नया गाना आया है जो कि अश्लीलता से बिल्कुल दूर है। साथ ही इस गाने का बोल, इस गाने का वीडियो इतना शानदार है कि सोशल मीडिया पर इस गाने पर खूब रील बन रहा है, लोग इस गाने को खूब शेयर कर रहे हैं। बाकी हमको लगता है कि अश्लीलता का विरोध करने वाले जितने भी लोग हैं उन सबको राकेश मिश्रा के इस गाने पर बातचीत करना चाहिए और न सिर्फ राकेश मिश्रा के इस गाने पर बातचीत करना चाहिए बल्कि भोजपुरी के जो भी कलाकार जो आज से तीन साल पहले तक खूब जमकर अश्लील गाना गाया करते थे, जो भोजपुरी बचाओ मुहिम के बाद अब साफ सुथरा गाना ला रहे हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री को साफ सुथरा इंडस्ट्री बनाने में अपना सहयोग दे रहे हैं, उन सारे कलाकारों के साफ सुथरे गानों पर बात करना हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है। क्योंकि जब अश्लीलता का विरोध करना हमारी जिम्मेदारी है तो मेरे जैसे मीडिया कर्मियों की जिम्मेदारी बनती है कि हम लोग राकेश मिश्रा जैसे कलाकार के साफ सुथरे गानों पर भी वीडियो बनाएं, कल्लू के नए नए गाने पर वीडियो बनाकर लोगों को इस बात का संदेश दें कि बिना अश्लील गाए भी आप ट्रेंड कर सकते हैं। बाकी आपको राकेश मिश्रा का नया गाना काला चश्मा कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।